हेलो एवरीवन सो आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं आपके पर्सन का नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, कब होगा। तो चलिए कार्ड्स निकालते हैं, देखते हैं कि आपके पर्सन का नेक्स्ट एक्शन कब होगा और क्या होगा। ठीक है? सो कार्ड निकालते हैं किस एनर्जी में है आपके पर्सन। तो यहाँ की एनर्जी है सेवन चक्रा की सेवन सिक्स चक्रा है सॉरी सिक्स चक्रा का कार्ड है यहाँ पे। यहाँ के कार्ड बता रहे हैं कि आपके पर्सन जो है इनका सिक्स सेंस जो है यहाँ पे ओपन हो चुका है। इनकी बहुत एनर्जी ऐसी हो चुकी है जो कि इनकी इंट्यूशंस काफ़ी हाई हो चुकी हैं, ठीक है। यहाँ पे दिख रहा है कि इनकी इंट्यूशंस काफ़ी हाई हैं और ये पर्सन पूरी तरीके से फोकस है और ये पर्सन अपने आप के ऊपर फोकस तो कर ही रहे हैं, आपके ऊपर भी फोकस कर रहे हैं। सो मुझे यहाँ की एनर्जी के अनुसार से दिख रहा है कि आपके पर्सन आपसे बात करने वाले हैं इस बारे में, यानी कि रियूनियन करने के बारे में, ठीक है। तो इनका नेक्स्ट एक्शन दिख रहा है, कॉन्ट्रैक्ट का कार्ड है, नंबर सिक्स का कार्ड है। Again equal give and take करने के बारे में और आपके साथ जो है अपने कनेक्शन को बनाने के बारे में ये पर्सन सोचते हुए दिख रहे हैं। ये पर्सन जो है इस एनर्जी में दिख रहे हैं जैसे कि इनको आपके साथ जो है ना यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट मतलब कि एक तरीके से देखा जाए तो साझेदारी, ठीक है, आपके साथ करनी है। या कहें तो अगर आपका इनके साथ डाइवोर्स चल रहा है, आपके हस्बैंड वाइफ का केस चल रहा है, तो यहाँ पे दिख रहा है कि अब जो है ये डाइवोर्स का केस ख़त्म होगा और यहाँ पे जो है आपके पर्सन एक्सेप्ट कर लेंगे कि हाँ चलो चीज़ें जो है ना अब बेहतर बनाने का टाइम आ चुका है, अब जो है चीज़ें अच्छी करने का टाइम आ चुका है, ठीक है। तो मुझे यहाँ की एनर्जी के अनुसार से दिख रहा है कि ये person equal give and take करने को पूरी तरीके से तैयार हैं, ठीक है। ओके, सो देख लेते हैं यहाँ पे कार्ड अटैचमेंट का कार्ड है। अटैचमेंट का भी कार्ड मुझे बता रहा है कि आपके पर्सन कहीं ना कहीं देखो इस तरीके से इन्वॉल्व हो चुके हैं, आपके पर्सन इस तरीके से हो चुके हैं कि ये पर्सन आपको पूरी तरीके से जो है ना आपसे अब अटैच होना चाहता है, ठीक है। आपकी एनर्जीज के अनुसार से ये पर्सन की एनर्जी ऐसी हो चुकी है कि ये पर्सन पूरी तरीके से अटैच हो चुके हैं, इमोशनली अटैचमेंट हो चुकी है इनकी, ठीक है। ये पर्सन कितना भी अपने आप को, अपनी फीलिंग्स को छुपाने की कोशिश करे, बट ये पर्सन छुपा नहीं सकते हैं अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस, क्योंकि ये पर्सन जानते हैं कि मैं कितना भी छुपाने की कोशिश करूँ मेरा पार्टनर मुझे जान ही जाएगा, समझ ही जाएगा, ठीक है। ऑल टाइड अप का कार्ड है। सो, यहाँ की एनर्जी बता रही है कि आपके पर्सन काफ़ी कुछ ब्राइट फ्यूचर भी देख रहे हैं, एक्शन लेने के बारे में भी सोच रहे हैं, बट यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ एक्शन ले नहीं पा रहे हैं या डिसीजन ले नहीं पा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है जैसे कि सारी की सारी चीज़ें जो है ना फंसी हुई हैं, सारी की सारी चीज़ें जो है ना यहाँ पे रुकी हुई हैं। मुझे यहाँ की एनर्जी फ़िलहाल तो यही दिख रही है कि आपके पर्सन एक्शन लेने के बारे में या उनका नेक्स्ट एक्शन में देखूँ तो अभी फ़िलहाल मुझे कोई एक्शन लेते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। ये पर्सन अपने आप को हील करते हुए अभी फ़िलहाल ये पर्सन नज़र आ रहे हैं, अपने फाइनेंसेस पे, अपने करियर पे ज़्यादा फोकस करते हुए ये पर्सन नज़र आ रहे हैं। और यहाँ की एनर्जी के अनुसार से मैं यही कहूँगी, जितनी भी एनर्जी मैंने चेक की उसके अनुसार से मुझे नज़र आ रहा है कि अभी ये पर्सन एक्शन नहीं लेंगे, ठीक है। अभी इनको टाइम लगेगा, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि इनकी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है, जिसको सॉल्व करने के बाद से ही ये पर्सन एक्शन लेंगे, कि ये पर्सन डिसीजन लेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे यही देख पा रही हूँ आपके कार्ड्स की एनर्जी के अनुसार से। सो ये रही आपकी रीडिंग, मिलते हैं अगली रीडिंग में, बाय बाय।